tvs ronin 225 कल तीन नए मॉडल में लॉन्च हो गई। और भाई जब मैंने इस Bike को देखा तो मुझे इसमें बहुत सारी खूबियां लगी, लेकिन उसके साथ साथ मुझे इस Bike में कुछ कमियां भी लगी हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। क्योंकि अभी तक आपने जितनी भी वीडियो देखी होंगी उनमें सिर्फ आपको खूबियां बताई गई होंगी, कमियां आपको नहीं बताई गई होंगी, जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। इससे पहले जो मैंने tvs ronin की वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको जो कुछ भी बताया था सारी चीज़ें वही इस Bike में आई हैं। और उस वीडियो में मैंने एक बात बोली थी कि भाई इसका पेट्रोल टैंक बजाज बॉक्सर 150 सीसी से मिलता है, तो शायद कुछ लोगों को ज़्यादा बुरा लग गया था। तो अगर भाई आपको बुरा लग गया है तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहूँगा। अब हम बात करते हैं इस Bike के खूबियों और कमियों की। लेकिन नई Bike आई है तो इसके बारे में पहले मैं आपको बता दूं। तो इस Bike के जैसे मॉडल और डिजाइन के बारे में, स्पेक्स, फीचर्स, प्राइस पूरा मैं आपको जानकारी दे दूं और वही इसकी खूबी होगी, और उसके बाद मैं आपको इसकी कमियां भी बता दूंगा। सबसे पहले हम बात करें तो एक यूनिक और एक नया डिजाइन इस Bike में आपको मिलता है। और जैसे आप कई बाइकों का लुक एक साथ चाहते हैं तो इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे कि आप स्क्रैम्बलर या फिर आप रेट्रो क्लासिक डिजाइन या फिर जैसे आप रॉयल एनफील्ड या जावा और एसडी इन सब का मिक्स डिजाइन देखना चाहते हैं तो ये Bike आपको निराश नहीं करेगी डिजाइन के मामले में। वहीं अगर इसमें कुछ फीचर्स की हम बात करें तो इसमें आपको अपसाइड डाउन फॉर्क मिलता है, आगे 300 mm पीछे 280 mm की डिस्क ब्रेक सिंगल चैनल और ड्यूल चैनल एबीएस दोनों के साथ आपको मिल जाती है। मतलब आपको वेरिएंट मिलते हैं, आप किसी में भी इसको खरीद सकते हैं। और साथ में तीन मॉडल में आपको जैसे सिंगल टोन, ड्यूल टोन और ट्रिपल टोन के इसमें आपको मिल जाएंगे और साथ में आपको इसमें एसेसरीज भी मिल जाएंगी। और इसके जो टायर हैं वो स्क्रैम्बलर वाले हैं। और जैसे अगर इसके इंजन की बात करें या फीचर्स की बात करें तो आपको जैसे फुली एलईडी लाइट का सेटअप मिल जाएगा, डिजिटल मीटर मिल जाएगा जिसमें आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन, एडवांस टेक्नोलॉजी जैसे स्मार्ट कनेक्ट इसमें आपको मिल जाएगा, इसमें आपको राइडिंग मोड भी मिल जाएंगे। तो मतलब बहुत सारी चीज़ें इस Bike में आपको मिल जाती हैं। और वहीं अगर हम प्राइस की बात करें तो अगर आप इसका बेस मॉडल लेते हैं तो एक लाख उनचास हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस, जो कि लगभग आपको एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये तक पड़ेगी। और वहीं अगर आप जैसे इनका जो दूसरा मॉडल है जो जो dual tone single channel ABS के साथ आता है वो लगभग आपको एक लाख पचासी हज़ार तक मिलेगा या नब्बे भी हो सकता है। और वहीं अगर जो इनका तीसरा मॉडल आता है टॉप मॉडल जो triple tone dual channel ABS के साथ आता है तो वो आपको मिलेगा लगभग दो लाख के पार, मतलब दो लाख के पार हो जाएगा। अगर आप एसेसरीज लगवाएंगे तो कुछ ज़्यादा ही उसमें पड़ जाएगा। तो तीन मॉडल ये आते हैं। अब हम जैसे खूबियों को एक साथ मैं आपको बताना चाहूँ तो इसमें आपको मॉडल और डिजाइन बेहतर मिल जाता है, थोड़ा सा यूनिक 220 सीसी में मिल जाता है। फीचर्स भी आपको मिल जाते हैं जैसे एलईडी लाइट और फुली एडवांस मीटर, जो कि जिसमें advance technology, Bluetooth connectivity, navigation भी शायद मिल जाएगा, राइडिंग मोड भी मिल जाएंगे और ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी। और अपसाइड डाउन फोर्क मिल जाएंगे जिससे आपको Bike चलाने का एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा होगा। और बड़ी डिस्क ब्रेक है तो इससे आपको ब्रेकिंग का भी इसमें आपको मज़ा मिलने वाला है। पीछे आपको मोनो सस्पेंशन मिल जाते हैं और चौड़े टायर भी लगभग 130 mm के मिल जाते हैं, तो आपको इनमें कोई शिकायत नहीं आएगी। अब आप सुनिए कि मुझे इस Bike में कमियां क्या लगी हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, कि जैसे जो इनकी अपाचे 200 4B है वो Bike ज़्यादा बिक नहीं पाई, तो उसी की चेसी और उसी इंजन को थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करके इस Bike को बनाया गया है। जो इनकी ronin 225 है ये अपाचे 4B 200 इसी के बेस पर बनाई गई है। तो जाहिर सी बात है इसमें नया अगर आप पूछेंगे तो इसका मॉडल और डिजाइन नया मिलता है, लेकिन इंजन वही है और सिर्फ थोड़ा सा बदला हुआ है, उसको भी मैं आपको बताऊंगा। और बाकी चेसिस सारी चीज़ें इसमें वही हैं, तो इसलिए जो पुरानी चीज़ें हैं वही आपको मिल रही हैं, मतलब मॉडल नया मिल रहा है लेकिन चलाएंगे आप अपाचे 200 4B को। अब यहाँ पर क्या बदलाव हुआ है एक्चुअल, वो मैं आपको इस थोड़ा सा जानकारी देना चाहूँगा। जैसे कि इस Bike में आपको मिलता है, थोड़ा सा देख लेना, देख देखना पड़ेगा, 225.9 सीसी का इंजन, जिसमें आपको 20.4 एचपी की पावर मिलेगी 7750 आरपीएम पर, 19.93 न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलेगी 3750 आरपीएम पर। यहां पर आपको ध्यान देना है कि छाछठ एम एम बोर है, छाछठ एम एम स्ट्रोक है। तो यहां पर अब इन्होंने स्क्वायर इंजन लगाया, जबकि इससे पहले जो 204 भी थी वो उसमें ओवर स्क्वायर इंजन लगाया था। तो इन्होंने बोर और स्ट्रोक थोड़ा सा बढ़ा दिया है, इसलिए कम आरपीएम पर आपको इसमें टॉर्क मिल रही है। बाकी आप देखेंगे कि बोर और स्ट्रोक बढ़ाने से भी इसमें 20.4 एचपी की ही पावर मिल रही है। तो इसलिए ये 204 भी भले ही ये जैसे आप आपको बताया जाए कि भाई इसमें आपको 225 सीसी का इंजन मिल रहा है तो इतना ज़्यादा पावर नहीं मिलेगी, लेकिन टॉर्क आपको मिल जाएगी। लेकिन उसके साथ साथ आपको ध्यान देना होगा कि भाई इसका वजन भी अपाचे 204 से ज़्यादा है। वहीं अपाचे की बात करें तो इसमें एक सौ सत्तानवे दशमलव पचहत्तर सीसी का इंजन था, जिसमें आपको बीस दशमलव बयासी एचपी की पावर मिलती थी 9000 आरपीएम पर और 17.25 न्यूटन मीटर की टॉर्क थी बहत्तर सौ पचास आरपीएम पर। तो बोर और स्ट्रोक को थोड़ा सा छोटा किया गया है, तो इसलिए इसमें ऐसी चीज़ें निकल कर सामने आई हैं। अब वहीं अगर हम जैसे बात कर लें भाई 800 एम एम इसकी सीट हाइट रहेगी, 180 एम एम इसका ग्राउंड क्लियरेंस रहेगा, एक सौ बावन किलोग्राम इसका वजन रहेगा, 12 लीटर, ये मैं क्या देख रहा हूँ भाई, नहीं दूसरा बताता हूँ बताता हूँ भाई बताता हूँ हाँ। तो भैया इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक सौ इक्यासी एम एम है, तो आप जैसे थोड़ा सा ऑफ रोडिंग कर सकते हैं क्योंकि ग्राउंड क्लियरेंस सही है। सात सौ पंचानवे एम एम सीट हाइट है, मतलब आप सही से बैठ सकते हैं, लॉन्ग राइडर या शॉर्ट राइडर ठीक ठाक चला लेंगे। और पाँच गियर का इंजन मिलता है, छठे गियर की डिमांड जरूर करेगा। स्लीपर क्लच इसमें आपको मिल जाता है, चौदह लीटर का पेट्रोल टैंक और एक सौ उनसठ किलोग्राम की ये Bike है। तो इसका मतलब ये है कि वजन इस Bike का बढ़ाया गया है और बोर स्ट्रोक बढ़ाने के बाद इसका इसमें ओवर स्क्वायर इंजन लगाया गया है। तो जो आप समझें कि वो टोटली टू हंड्रेड फोर बी ही आप चला रहे हैं। इसके अलावा इसमें कोई नया एक्सपीरियंस आपको चलाने में, जैसे अपसाइड डाउन फोर्क की वजह से या फिर पीछे टायर वायर की वजह से थोड़ा सा एक्सपीरियंस आपका चेंज हो जाए। बाकी जैसे इन्होंने नया साइलेंसर लगा दिया तो थोड़ा सा आवाज़ जो स्क्रैम्बलर वाली है वो आ रही है। और जैसे अपाचे 204B के इंजन में जब आप नॉर्मली Bike को स्टार्ट करेंगे तो ऐसा लगता है जैसे क्रैंक की सी आवाज़ आ रही है, तो इसमें जब इसके साइलेंसर का साउंड थोड़ा सा भड़बड़ाएगा तो आपको वो चीज़ पता नहीं चल पाएगी। तो इसमें अगर हम कमियों की बात करें, क्योंकि मैंने आपको स्पेक्स सारी चीज़ें बता दी, अब अगर हम कमियों की बात करें भाई तो सारी चीज़ें इसमें पुरानी ही हैं, सिर्फ इसका मॉडल और डिजाइन नया है। और एक कमी और है, जैसे इन्होंने एक छोटे से मीटर में बता दिया सारे मोड हैं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, फ़ोन आएगा, एसएमएस आएगा, सब आपको देखने, सब आपको मिल जाएगा। तो जितना छोटा सा इसमें मीटर लगाया गया है दोस्तों, तो उसके लिए आपको टू एक्स जूम आपको लगाना पड़ेगा अपनी आंखों में, तभी आप देखेंगे, नहीं तो आप आगे कहीं ठोंक देंगे अपनी गाड़ी। क्यों? क्योंकि मीटर छोटा है और आप उसमें देखेंगे चलते हुए गाड़ी में अस्सी की स्पीड में कि भैया कौन कॉल कर रहा है, तो आपको उतना ज़्यादा समझ नहीं आएगा। तो ये चीज़ इसका माइनस Point मुझे लगता है। और बाकी जैसे स्क्रैम्बलर वाले टायर लगाए गए हैं, तो माइलेज की अगर हम बात करें तो भैया इसमें आपको तीस तक की माइलेज जहां तक है मिल जानी चाहिए। तीस पैंतीस मान लो बहुत सही चलाओगे, नहीं तो अट्ठाईस तीस बत्तीस ऐसे आपको इस Bike में माइलेज मिल जाएगी। तो यहाँ पर अब बात आती है इसकी, जैसे मैंने आपको कमियां बता दी। अब अगर कोई इतने पैसे खर्च करेगा तो उसके पास और भी हैं, जैसे कि पल्सर एन टू फिफ्टी है, वो इससे भी कम में आती है और इससे ज़्यादा पावर देती है। और डोमिनार टू फिफ्टी आती है जो कि लिक्विड कूल्ड इंजन सिक्स गियर के साथ आती है, तो वो भी इसके कंपटीटर हैं। तो ऐसा कहना जैसे सही नहीं होगा कि जैसे यही एक सब कुछ है, बहुत सारी बाइकें हैं जिनमें आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। यहाँ पर मैं किसी चीज़ को डिफेम नहीं कर रहा हूँ, मैं जो कमियाँ हैं और जो मुझे लगी हैं वही चीज़ बता रहा हूँ। आपकी जो भी इच्छा करे आप उस चीज़ को खरीदो, लेकिन जो मुझे लग रहा है, जैसे मेरा bike point by Mintu and Rahul YouTube channel है, तो उस पर मुझे जो लगता है Bike के बारे में, और वो भी तर्क के साथ बता रहा हूँ, ऐसा नहीं जैसे फालतू की कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं बता रहा हूँ। सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई है, अगर आप इस Bike को चलाकर देखेंगे तो थोड़ी सी अंडर पावर या थोड़ी सी टाइट सी चलेगी ये Bike, क्योंकि इसमें वजन ज़्यादा है और जो टॉर्क है वो कम पे मिल रही है, लेकिन इसकी पावर जो है वो उतनी ही है। तो इस वीडियो में मुझे आपको इतना ही बताना था। अगर मुझे Bike मिली भविष्य में तो मैं उसको चलाकर देखकर दिखाकर आप लोगों को सारी चीज़ें बताऊंगा। फिलहाल अभी इतनी जानकारी मैंने दी है। अब आप लोग मन बनाएं कि आपको क्या करना है, इसके बारे में आप स्वयं जिम्मेदार हैं, आप इतने समझदार हैं, आप इन सारी चीज़ों की जिम्मेदारी खुद अपने ऊपर उठाएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।